माता का एक और रूप आता है जिसे काल रात्री कहा गया है यह ऐसा स्वरूप है जो मनश्य को सिध्धी प्रदान करता है माता के इस रूप को शुभंकरी भी कहा गया है यानि कि शुभ फल देने वाली मा जो कल्यान करती है जो सिध्धी देती है जो शक्तियां देती है जो पावर देती है इस ब्रह्मान में अनेक अनेक शक्तियां अनेक सिध्धियां वास करती है वह सिध्धियां वह रिध्धी सि वह प्रकाश वह दिव्यता मेरे भी तर आ जाए इसके लिए माता के काल रात्री स्वरूप का ध्यान किया जाता है शुभंकरी के स्वरूप का ध्यान किया जाता है यह स्वरूप आपके सहस्त्रार शक्र में उपर की तरफ यहां पर होता है और यहां जैसे ही साधक का ध्यान टिकता है यह एक करह से gateway है ब्रहमांड का यह दर्वाजा है जो खोल दिया जाए तो ब्रहमांड से direct connection हो जाता है यहीं पर जैसे ही connection होगा आनन्द की वर्षा होनी शुरू होती है यहीं से ब्रह्मान अपनी दिव्यता अपनी सिद्धियां अपनी शक्तियां साधक को देना आरंब करता हैं तो यह जो माता का स्वरूप है यह परम मुक्ष देने वाला कल्यान करने वाला शुबता देने वाला दिव्यता देने वाला सिद्धी देने वाला सोरूप है तो कोशिश करके और जाको उपर की तरफ ले जाकर यहां पर ध्यान टिका लें आज के दिन हम आग्या चक्र पर मन को टिका कर इसको जागरित करेंगे और साथी साथ अपनी शक्ति को किस प्रकार से उपर लेके जाया जाए ब्रह्मान से कैसे संपर्क जोड़ा जाए इस विश्य में भी हम अपना प्रयास रखेंगे साथी साथ जैसे हम लोग और भी चीज़ें कर रहे हैं तादना करते हुए आज वैसे ही अपने आपको सद्गुरु के चर्णों में समर्पित करेंगे देवी माता के चर्णों में समर्पित करेंगे अपनी सारे क्रोध को फ्रस्ट्रेशन को बाहर फैक दीजिए मन के इंदित हो जाए आग्या चक्र पर तीन बार ओम का उचारण करें ओम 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 पुन्डुप से शांत वस सहज मांटिक चाय दोनों भवों के बीच देवी मा को प्रणाम करें सद्गुरु देव को प्रणाम करें प्रमान की सभी पवित्र शक्तियों को प्रणाम हम समर्पित करते हैं अपने आपको ही मेरे गुरु देव मीरा कल्यान करो इस पूरे विश्व का कल्यान हो जगत का कल्यान हो इस ब्रमान का कल्यान हो अशिर्वाद दीजे मन मुलद हर चक्र रीड की हड़ी का सबसे नीचे वाला भाग वहाँ पर मन टिके लाल रंग पे ध्यान के इंद्रित करते हुए शक्ति को माता को जगाएं नजाने कितने जन्मों से यह शक्ति सोई है हे मा तुम जागो मेरा उठान करो मा मेरे पापों को नश्ट कर दो मेरे दुखों को भस्म कर दो मैं पवित्रता के मार्क पर चल पाऊँ मैं इश्वर के मार्क पर चल पाऊँ ओम का उचारन करें ओम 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 शक्तियों को महसूस करते हुए उन्देवे शक्तियों को दूसरे चक्र की तरफ स्वाधिष्ठान की तरफ लेकर आईए सैयम की शक्ति तप की शक्ति भीतर जाग जाए पुरी पवित्रता के साथ पुरी तरहे से अपने आपको साधते हुए मन को केंद्रित करते हुए माता को प्रणाम करते हुए तीन भार ओम का उचारन करें ओम मैं मन को सैयमित कर पाऊं अपनी वीकनिसिस को छोड़ पाऊं कमजोरियां छुटे शक्ति आहे भक्ति जाग रिथो संसार छुटे नाभी केंद्र पर मन टिकाए माता की साहस वाली शौरे वाली शक्ति को याद कीजे तुष्टो का संगहार करने वाली सजनों की रक्षा करने वाली हमारे भीतर शक्ति को जगाने वाली मा प्रणाम करें उसे से शार वाली शौरे वाली शौरे भाली लो की रिखने वादाने वाली वाली शौरे भाली ।